जहाज उड़ने के लिए तयार था, उसे किसी कॉंफरेंस में पहुँचना था, खास उसी के लिए आयोजित की जा रही थी वो कॉंफरेंस, वो अपनी सीट पर बैठा और जहाज उड़ गया, अभी कुछ दूर ही चला था कि कैप्टन ने एलान किया, तूफानी बारिश और रेडियो सिस्टम ठीक से काम करना ही रहा है, इसलिए हम करीबी एरपोर्ट पर उतरने के लिए मजबूर है, जहाज उतरा और वो बाहर निकल कर कैप्टन से शिकायत करने लगा, उसका एक एक मिनट कीमती है, होने वाली कॉंफरेंस में उसका पहुँचना बहुत जरूरी ह पास खड़े दूसरे मुसाफिर ने उसे पहचान लिया, और बोला डॉक्टर जिशान साहाब आप यहां पहुँचना चाहते हैं, टैक्सी द्वारा यहां से तीन घंटे में पहुँच सकते हैं, उसने शुक्रिया आदा किया और टैक्सी लेकर निकल पड़ा, लेकिन ये क वही गनीमत समझिये कि गाड़ी से नीचे उत्रा और दर्वाजा खट-कटाया, अंदर से आवाज आई, जो कोई भी है अंदर आ जाए, दर्वाजा खुला है, अंदर एक बुढ़िया नमाज पढ़ रही थी, उसने कहा माजी अगर इजाज़त हो तो आपका फोन इस्तमा लो, ताकि आगे का सफर कुछ आराम से कटे, डॉक्टर ने शुक्रिया अदा किया और चाय पीने लगा, बुढ़िया नमाज और दुआ में मश्गूल थी, एक बच्चा कंबल में लपेटा पढ़ा था, जिसे बुढ़िया थोड़ी देर में हिला देती थी, बुढ़िया अल्ला ने दिया है, मैंने तुम्हारे लिए भी दुआ की है, खुदा का शुक्र है, उसने मेरी हर दुआ सुनी है, बस एक दुआ की कबूलियत में शायद उसे जादा समय लग रहा है, जब वो चाहेगा उसे भी कबूल कर लेगा, तब डॉक्टर ने पूछा कौन सी दु बुडिया ने बताया, ये जो बच्चा तुम्हारे सामने अध्मरा पड़ा है, मेरा पोता है, ना इसकी माँ जिन्दा है न बाप, इस बुढ़ापे में इसकी जिम्मेदारी मुझ पर है, डॉक्टर कहते हैं इसे खतरनाक मर्ज है, जिसका वो इलाज नहीं कर सकते, कहते ह आँखों से आसुओं का सैलाब बहने लगा, वो भर्राई हुई आवाज में बोला, खुदा की कसम आपकी दूआ ने हवाई जहाज को नीचे उतार दिया, आस्मान पर बिजलियां को अध्मा दिया, मुझे रास्ता भुलवा दिया ताकि मैं यहां तक आ जाँ, खुदा की कसम मुझे यकीन ही नहीं हो रहा कि खुदा एक दूआ कबूल करके अपने बंदे के लिए इस तरह आसानी मुहिया करा सकता है, वो बुसबुल अस्बाब है, अल्ला के बंदों उसे लौ लगा कर तो देखो, जहां जाकर इनसान बेबस हो जाता है, वहां से उसकी